दोस्तों, गोरखपुर विश्वविद्यालय एडमिशन के लिए जो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट है उसे जारी करना शुरू कर दिया है और इसी बीच B.Tech कोर्स के लिए भी कट ऑफ लिस्ट जारी कर दिया गया है। कट ऑफ लिस्ट देखने के लिए आपको गोरखपुर विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है और यहाँ पर नोटिस वाले सेक्शन में आप जाएंगे तो आप देखिए यहाँ पर फिफ्थ नंबर यानी कि पाँचवें नंबर पर जो नोटिस आया है, यानी कि बेसिकली ये कट ऑफ ही है, ये B.Tech के कोर्स के लिए यहाँ पर जारी किया गया है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, जो B.Tech कोर्स के लिए फर्स्ट कट ऑफ है वो आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए डाउनलोड कर लेते हैं, फिर देखते हैं कि इसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन दिया गया है, कितने नंबर अगर आपका आया है तो आपको काउंसलिंग के लिए जाना है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आइए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए दोस्तों, जो कट ऑफ लिस्ट है उसे हमने डाउनलोड कर लिया है और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट जारी किया गया है B.Tech के कोर्स के लिए, ये तीन दिन होगा। आप देखिए यहाँ पर डेट की भी इंफॉर्मेशन दी गई है, रिपोर्टिंग टाइम भी दिया गया है, कैटेगरी बताई गई है, ऑब्टेन मार्क्स और ओपन रैंक सभी की इंफॉर्मेशन दी गई है। तो डेट की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सात को होगा पहला काउंसलिंग, इसके बाद जो काउंसलिंग होगा आठ तारीख को होगा और उसके बाद जो काउंसलिंग होने वाला है वो नौ तारीख को होगा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं सात तारीख को किन किन स्टूडेंट को एडमिशन के लिए जाना है। अब देखिए जो सात तारीख को काउंसलिंग होने वाला है ग्यारह बजे से लेकर के एक बजे के बीच होने वाला है और इसमें अनरिजर्व यानी कि सभी कैटेगरी की बात की जा रही है। और देखिए यहाँ पर ऑब्टेन मार्क्स की बात करें तो all candidate securing rank up to 592 and marks 66, यानी कि ऐसे सभी स्टूडेंट जिन्होंने 66 मार्क्स प्राप्त किया हुआ है, यानी कि पाँच सौ बानवे रैंक या फिर उससे कम, उन सभी स्टूडेंट को सात तारीख को यानी कि सात अगस्त को काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है, यानी कि इन सभी स्टूडेंट को एडमिशन मिलना तय है। तो दोस्तों अगर आपने भी B.Tech के एंट्रेंस एग्ज़ाम में 66 या फिर इससे ज़्यादा नंबर प्राप्त किया हुआ है तो आप सभी के पास बहुत ही अच्छा मौका है, आप जा कर के वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। और दोस्तों मैंने देखा है कि किसी भी साल इतना कम नंबर जो है वो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में जारी नहीं किया गया है, पहली बार ऐसा है। मुझे लगता है कि बहुत ही कम स्टूडेंट ने यहाँ पर फॉर्म अप्लाई किया है और यही रीज़न है कि इतना कम कट ऑफ बना हुआ है। अब दोस्तों इसी तरीके से जो दूसरा काउंसलिंग होगा आठ तारीख को होगा, टाइम भी वही है ग्यारह से एक बजे के बीच और सभी कैटेगरी की बात यहाँ पर की जा रही है। तो आप चाहे किसी भी कैटेगरी से हों, अगर आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम में साठ नंबर आ रहा है या फिर इससे ज़्यादा तो आप सभी को एडमिशन मिल जाएगा अगर आप आठ तारीख को एडमिशन के लिए जाते हैं तो। इसी तरीके से नौ तारीख को जो काउंसलिंग होगा इसमें आप देख सकते हैं बताया गया है, डेट और टाइम यहाँ पर दिया गया है, टाइम एग्जैक्ट वही है ग्यारह बजे से लेकर के एक बजे के बीच। सभी कैटेगरी की यहाँ पर भी बात की जा रही है, जितने भी स्टूडेंट सोलह नंबर या फिर इससे ज़्यादा नंबर प्राप्त किए हों और उनका जो रैंक है वो बारह सौ इक्यानवे तक आ रहा है, तो उन सभी लोगों को एडमिशन मिल सकता है, आप काउंसलिंग के लिए जा सकते हैं। तो दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही खुशी की बात है, इतना जो कट ऑफ है वो कम कभी भी नहीं गया है, पहली बार ऐसा हुआ है। तो मुझे लगता है कि बीटेक में जिन भी स्टूडेंट ने फॉर्म अप्लाई किया हुआ है, मुझे लगता है सभी को एडमिशन मिल सकता है। अगर वो जो भी डेट और टाइम बताया गया है उसके अकॉर्डिंग अगर पहुंचते हैं एडमिशन के लिए तो सभी को एडमिशन मिल जाएगा। और दोस्तों, यहाँ पर आप सभी को ध्यान देने की ज़रूरत है, ये जो कट ऑफ लिस्ट है ये फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट है, इसके बाद भी और भी कट ऑफ लिस्ट जारी होने वाले हैं। तो जिनका भी कम नंबर आया है आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, थोड़ा वेट कीजिए, आप सभी को भी एडमिशन के लिए बहुत ही जल्द बुलाया जाने वाला है। लेकिन उससे पहले आप सभी को जो भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सभी को रेडी रखना है, क्योंकि अगर आपको बुलाया गया एडमिशन के लिए और आपके पास जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं वो नहीं है तो हो सकता है कि आपको एडमिशन ना मिले। तो मेक श्योर आप सभी के पास सभी ज़रूरी डॉक्यूमेंट होने चाहिए। और दोस्तों, आप सब यहाँ पर देख लीजिए कि आपको काउंसलिंग के लिए जाना कहाँ है, तो यूनिवर्सिटी कैंपस में ही जाना है और वहाँ पर जो बिल्डिंग है institute of engineering and technology second floor, यहाँ पर पहुँच जाइएगा। जो भी यहाँ पर टाइम बताया गया उससे एक घंटा पहले, और सभी ज़रूरी डॉक्यूमेंट के साथ जाइएगा। नीचे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि रिपोर्टिंग समय पर उपस्थित होना अनिवार्य है। जो भी टाइम रिपोर्टिंग के लिए लिखा हुआ है एग्जैक्ट आपको उसी टाइम पर पहुँच जाना है। पॉइंट नंबर टू में देखिए लिखा हुआ है बीटेक प्रवेश परीक्षा में प्रवेश के लिए प्रवेश पत्र के साथ ही काउंसलिंग लेटर विश्वविद्यालय की वेबसाइट से डाउनलोड करके उपस्थित होना है। तो देखिए अभी जैसे ही आपका कट ऑफ लिस्ट जारी किया गया है, अब थोड़ी देर बाद यानी कि कभी भी आपको वेबसाइट पर एक लिंक देखने को मिल सकता है काउंसलिंग लेटर का, तो उसके थ्रू आप लॉगिन करके अपना काउंसलिंग लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। तो वो भी एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, उसे आपको साथ में ले जाना बहुत ही ज़रूरी है। इसी तरीके से आगे आप देख लीजिए कि कैंडिडेट को साथ में लाना है ओरिजिनल मार्कशीट, सर्टिफिकेट्स लेकर के जाने हैं जो भी आपने आपके पास अवेलेबल हो वो उसकी बात हो रही है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट्स की बात हो रही है, weightage certificate, category certificate, E W S certificate अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो। इसके साथ ही साथ one set of self attached photo copies of same, और इन सभी डॉक्यूमेंट्स यानी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ साथ आपको फोटो कॉपी भी साथ में लेकर के जाना है, सभी पेज पर आपका सिग्नेचर भी होना चाहिए। तो दोस्तों बस यही इन्फॉर्मेशन था जो कि फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट जारी किया गया है बीटेक के कोर्स के लिए। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसी तरह के और भी वीडियोज़ के लिए आगे जितने भी कट ऑफ लिस्ट आएंगे हम सभी पर वीडियोज़ बनाएंगे, आप सभी को इन्फॉर्म करेंगे। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, क्योंकि जो भी अपडेट्स आ रहे हैं सबसे पहले आपको टेलीग्राम ग्रुप में ही शेयर किया जा रहा है। तो दोस्तों फिलहाल आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।